दोस्तों, बिग बॉस सत्रह में सेकंड रनर अप का स्थान हासिल करने वाली Mannara Chopra ने हाल ही में शो के समापन के बाद अपनी चचेरी बहन Priyanka Chopra और जीजा Nick Jonas के साथ दिल खोलकर बातचीत की। विनर की ट्रॉफी से चूकने के बावजूद मन्नारा ने अपनी बिग बॉस यात्रा के दौरान प्रियंका के अटूट समर्थन के लिए उनका आभार व्यक्त किया। अब एक बातचीत में Mannara Chopra ने प्रियंका और निक के साथ अपनी दो घंटे की बातचीत को लोगों से शेयर किया। मन्नारा ने बताया कि प्रियंका ने बिग बॉस सत्रह में परिवार के नाम पर गेम न खेलने के लिए उनकी प्रशंसा की। मन्नारा ने कहा, प्रियंका ने कहा, मुझे तुम पर बहुत गर्व है। तूने परिवार के नाम पे गेम नहीं खेला, तूने बोला मेरे बारे में बात करो। अभिनेत्री ने आगे खुलासा किया कि प्रियंका और निक ने उन्हें कैश गिफ्ट भेजने की रिक्वेस्ट की थी, लेकिन मन्नारा ने इसे लेने से इनकार कर दिया और कहा कि उन्हें पैसों से ज़्यादा कपड़ों की ज़रूरत है। बता दें कि सोशल मीडिया पर सभी Mannara Chopra को ढेर सारी शुभकामनाएं दे रहे हैं। इसके अलावा कई लोग दावा कर रहे हैं कि मन्नारा सेकंड रनर अप बनने से ज़्यादा अंकिता को शो में हराने से खुश हैं। उन्हें पता था कि वे कभी ट्रॉफी नहीं जीतेगी, लेकिन उन्हें अंकिता को हराना था और उनका घमंड तोड़ना था और वैसा कर चुकी है, इसलिए वे बेहद खुश भी हैं।